लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें करें अपडें आइकन को सब्सक्राइब करेंस भी अुपा स्ब्सक्राइबू कर दो कर दो कर दो कर दो पादी रिखिया है जबादा सब्सक्राह चाई प्रेख भैठाए अबारी लिखिए, एदिए भादे पहादा? लिखिया जोलाओा, भी एादे, एदिए दिया है? लिखिया है? मुल्जमा को अपनी सफाई में कुछ कहना है जी नहीं कि मुल्जमा वंदना ने यह फून जानबूच कर किया है लहाजा अतादिरात हिंग दफ़ा 302 की रू से मुल्जमा को उम्र कैट की सदा दी जाती है हुआ है कर दो कर दो कर दो कर दो मेरे सपनों की रानी कब आएगी तू? आई रुत्मस तानी कब आएगी तू? बिती जाये जिन्दगानी कब आएगी तू? चलिया तू चलिया मेरे सपनों की रानी कब आएगी तू? आई रुत्मस तानी कब आएगी तू? बिती जाये जिन्दगानी कब आएगी तू? चलिया हाथ चलिया प्यार की गलिया पावों की कलिया सब रंगरलिया पूछ रही है प्यार की गलिया पावों की कलिया सब रंगरलिया पूछ रही है गीत पन घट पे किस दिन गाएगी तू? मेरे सपनों की रानी कब आएगी तू? आए रुक मसतानी कब आएगी तू? विपिदाय जिंदकानी कब आएगी तू? चलिया तू चलिया भूल सिखिल के पास अतिल के दूर से मिलके चैन आए और कब तक मुझे तड़ पाएगी तू? मेरे सपनों की रानी कब आएगी तू? आए रुक मसतानी कब आएगी तू? विपि जाये जिंदकानी कब आएगी तू? चलिया तू चलिया क्या है भरोसा आशिक दिल का और किसी पे ये आ जाये क्या है भरोसा आशिक दिल का और किसी पे ये आ जाये आ गया तो बहुत पच्चताएगी तू? मेरे सपनों की रानी कब आएगी तू? आए रुक मसतानी कब आएगी तू? जिती जाये जिंदगानी कब आएगी तू? चलिया आ तू चलिया चलिया तू चलिया चलिया आ तू चलिया बाबा तू आ गई? तू आ गई? आओ अच्छी तो होना चलिया पुली कामान ले आओ तू चलिया तू? चलिया तू? चलिया तू? आपने अभी ते कुसी निकाला नहीं? चलिया लाग बार निकाल चुका हो मगर क्या करू? वह रोध होकर हाथ पर पकड़कर फिर से आ जाता है चलिया तू? तू? अरे तू? अरे तू? अरे अरे आवरे जल्दी आ अरे वागतम श्वागतम तू? अरे पकड़ी तू मैंनीशता? नहीं क्या चिकाला तू? तुम्हारा आशिरवाद चाहिए दीवी घर में कड़म रखने के पहले मेरे शीर पर हाथ रखो और आसिरवाद दो जब तक शूरत चाहद सितारे बनी रहे तब तक इस घर में मेरी डाल रोटी बनी रहे आने के साथी चाप्रिशी करने लगा उठो जल्दी जाके गाड़ से सामान लेके आए शनलोगा आण शनलोगा घर के क्या हालत बना रखी जियारा का भुसला बाबा तुम तिकाराम को खुझ बोलते क्यों नहीं व आ रहा है तुम खुझ ही कहुन जाए गर की सपाई करने किसका काम कितमे रोच से सपाई लीए रोच तो करता हूँ केबल पर इतनी धूल क्यों बश यही एक भूल हो गई चुप रहो बाबा आसे इसके छुटी चिक कम शे कम एक हस्ते की गहां जाकर माशे मिलकर फिर आउंगा हाँ आने की कोई जरूरत नहीं आसे तेरी हमेशा के लिए छुटी नहीं मैं नहीं जाऊंगा कभी नहीं तो खाना पीना छोड़कर दर्वाजे पर लेट जाऊंगा मर जाऊंगा फिर भी इस घर से बाहर नहीं जाऊंगा अच्छा अच्छा मैंने से पहले दोखाप चाय तो लेक्या चाय अच्छा भी लाया दीती अरे तीकारा अब तु जहां और बाबा तु साथ लेया अभी डिशे है यारा मैं से पहने माली का भी घर आया है आग्टे आएंगे उनसे कहे देना खाना नौ बजे डायनिंग टेबल पर लग जाए और हाँ अरे हाँ अरे हाँ रास्ते माली से कहते जाना कल सुबह से काम पर आ जाए अ अच्छा और सुन जी धोबी से कह देना कल को दुबते का खाना दौआ खाने के देबल पर आरे बुद्भू दौआ खाने के टेबल पर नहीं डाइनिंग टेबल पर के शाव अजगया कि अजिए अजिए दोबी शुबाओ को आर्माली दोपार को न है तेरसर माली खुबा दोबी दोपार में आप अब अगर वाफर साय तो अपज ले कि इस शॉड़ का है कैमरा नहीं है मेरे पास वरना एक गजब का फोटोग्राफ मिल जाता जी मैं पानी की चोर तो ब्रदाश कर गया लेकिन ये बाल्टी फैंकर मारी तो मुझे माफ कर दीजेगा बहुत बरी गलती हो गई मैं आपको अपने नौकर संजी थे जी मेरा मतलब है मुझे अपने नौकर पर बहुत गुस्ता आया था और पानी मुझ पर डाल दिया वो बीस कराकी की सर्दी में अंदर आया ना जी आपका कुछसा उतर गया मुझे शर्म शबी दे दीचे हैं जी ठेलीए मैं जी तिरकर हो अजी सुनिये जी आगर मुझे निमोनियों तो इलाज हो जाएगा डॉक्टर का घर है न और आप नूर की बेटी है तो एक बाला गरम चाय भी हो जाए चाय ज़रूर हुआ हुआ है जो आपक यह पालत कर दों है है ईन्था आप डॉक्ट ताव है हां तुम कौन हो भ्ही जी मैं एक पोस में पालेट है यह अइसे आपालेट का इम फॉर्म है यह जी दरंसल बात है कि मेरे कप्ड़े आपकी बेटी नो उतर्वाथि मेरी बेटी चिन मैं रहाएं, घुक्षिड मेरे बेज जगर सकती है बंदना बंदना बाबा तुम आगे, बाहर तुम से मिलने के था हाँ एक पाइलेट औफिसर मेरा तॉलिया पहने हुए कषड़ कर रहा है क्षड़? मतलब क्या? अरे मतलब क्या इतने दिनों से किसके बारे में कुछ कहा क्यों नहीं? क्या नाम कोई? तेरे साथ कॉलेज में परपता था? कौन? मेटी से जानते तक नहीं हाई? तो इप ये शर्ट? हस्ती जा है? बाबा, बात ये है मैंने गल्टी से इसके उपर पानी फेंग जाता तो मैंने सुचा आप सुखा तर इसकरी करकी दे दू? बास? बास क्या? एक कप गरम चाय भी दे दे दी अरे मैंने जो सोता था कि तुम जोनों की तुरानी जान पजान होगी शयद मैंका तुम्हें का संद होगा अ मेरे परिषानी दूर हो जाएगी क्यार कर लगा teaching अगा jusqu rice aa आपको चाय बनानी पड़ी मेरे कप्रेश चुरी करने पड़े सुनिये आपको निगा मेरे साथ चलने करी लिए बाबा भी ठक कराए है इससे ही नहीं जाए जी जी घरबड हो जाएगी देखे ना दरसल बात ही है कि मैं और मेरे दोस्त बेगार परमिशन से घूमने चले आये और मेरे दोस्त की अचानक थिविए खराब होगी अधर है क्वाटर जाने से पहले तो भी ठीक नियो तो बिलकुल छुट्टी हो जाएगी जी जी आपको बहुत महरवानी होगी मैंने सब चुन लिया है चलो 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 अरे अपनी चाय तुट्टी लो चुनिए चाय बनाने के लिए और कफरे सुखाने के लिए बहुत मश्यूक निया चलिए चलिए पील पीले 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 हरी नाम का प्याला अब शाब चाला बना दो अच्छा वो साब उड़ गया शाब वो तो शुब उटके चले भी गया चले गया हाँ वो डॉक्टर शाब इनके पास बोले शाब को अधरी बेज़ दे और उनका समान शाब इदर ही है वो लेके पैक कर देना शाब लेकर आ जाएंगे खत्योड़ा बक्षिज भी दे देंगे बत्तमीज जी कुछ नहीं अच्छा मेरी जीब तो है वारी अच्छा समान दब दो मेरी जीब आपको बिल्कुल बुखार नीए होगा कहां से बंदना जी आधा बुखार तो रात को आपके पिता जी की दवा कहा कर भाग गया जो बाकी बचा था वह आपके हाथ हो की चाहिकर ने नाम अपको किसने बताया औरुन नी आपके दोस्त उनका नम अरून है क्या उसने आपक अब तो आपकी तबियत बिल्कुल ठीक होगी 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 परफेक्ट एक कप चाहे तो पीचे चाहिए हाँ हाँ बैचो ना ऐसी भी क्या जल्दी उसे इतनी मिलें चाहे तुमको मिलेगी का यानि आपको एक कप और अगर आप इसे इतना बेशरम ना समझें तो अभी कि माद़न को मेन घृ मादम की मादन तुम यह सबाइब यह लड़ी को महां मिमाना आρिर तरह पिए मैं समझ है में आप ये सबाटने को अरब दिखने की मादर इनक यह डिन घिरह सो गया हमसी तो सबहुत है यह अरगी वं कभी पर छता है जक्ब निया तकल यह तरी है अगति अगति अगता है वाथ है कैसे जाए अगता है अगर इसको समझाओ तो पता क्या जावब देता है कहता है कि अगर मैं जल्दी से मधी गया तो मेरे पीशे रोने वाला ही कौन क्यों आपका कोई नहीं है कि जी फोजा क्षेए जिफ अपना हो तब जिसकी बात माने जो इस बहुक्त के जिंद्र की बना सके चल मश्क्राओं पमाने अपने चाय नाज यारू रवक्त यतल चनि फिक्स अनुगा शींग क्षचुट चल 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 नमस्ते नमस्ते अरुन बबू अपने दोस्के बाद मानिये जादा चाय और अच्छी नहीं नमस्ते नमस्ते किसने का तो यह सब बखवास करने के लिए बखवास नहीं बिटा तुम्हा लिए रन्वे बना रहा था यहां पर आजाना अरे यह कि धर्शा आया है आप पाबुजी आपका शिग्रेट का डबा अरे चला गया पाबुजी आपका शिग्रेट का डबा पाबुजी आपका शिग्रेट का डबा दीजिय बड़ा रन्वे बना रहे थे यह कार्टून कोन है उनके घर का नौकर है तीका राम जी जाया राम जी की जह राम बाभुजी आद तो बड़े जादू कर निकले पैपल चलके हमारी जीब से पहले पहुंच गया बाभुजी आप लोग पक्की सरकों में चक्कर लगाते हुए आते हो और मैं कच्छी सरक से इसी शरक पर आदे मिलप भगवान का मंदीर है भगवान का मंदीर है जी है चाय बनाने वाली इवी है उसके दर्शन के लिए हर मंगलवार को मैं वहां चाय पीने जाता हूं तो आज भी तो मंगलवार है तरी दर्शन कर लीजिए आप अच्छा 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 गर में घुसने के लिए घर के नोकर को पहले पटाना चाहिए सिवर्ट मुझे भी है हुआ है अच्री बथ्का गर अच्छा लंट यूज़ा भाई ऑब मत बजब अच्छा जी अभी आज आगयागी चाहले चाहले शंपा कि लो साब जी चाहे अरे भगवान ये चाहे लाने का कश्त तुम ने क्यों किया क्या तंडल राम ते खेट पास के जंगल में जी खार कोई बात नहीं यह बड़े अफश्चर इनको शलाम करो सलाम साहब सलाम साहब मुझे वी तूमें क्यों नहीं मैं जो इतने बड़े अफशर को तुमारी छोटी शी दुकान पर ले आया तुमारी दुकान की शोभाज वराया धनुभाग मेरे साहब मानताओं कि मेरा छोटा सा मामूली है मगर भगवान सिंग के होटो जासी चाहे आपको कहीं नहीं मिले भी वाखे तुमारी चाहे बहुत छी शुक्रिया यह क्या है दरा जी आया शाओ जी कंबख ने मुझे शलाम नहीं किया नाम है भगवान पर है पूरा शैतान शर्त रख दिया है शंपा का हाथ उशी के हाथ देगा जो उसे हजार रुपए देगा लगता है नहोगा बाश ना बजेगी बाशरी इका राम जी बांसुरी जरूर बजेगी हम तुमारी शादी कर लेकिन हम तुमारी मदद तब करेंगे जब तुम हमारी मदद करो जल्दी बताइए क्या शेवा करना है मैं सब करूंगा आओ मेरे सब्सक्राइब भगवान जी इना अपना किलाश और यह पाशे इना बतना जीजिए कि आपकी दीदी कहा जाती है कब जाती है मैं उसकी पस आपसंद शमच गया बाबुजी शमच गया शमच गया शमच गया शमच बता दूंगा लेकिन शमच आगे बढ़ना कहीं आशा नहों कि मुशिवत में पस जाव हां क्यों मेरी दीदी बहुत गुष्य वाली है हां ओ जीगा राम जी प्रेम में मज़ा इता बाता जब अरे आप नमस्ते नमस्ते आज भी आपके चुट्टी है अजी कहा चुट्टी वुट्टी बस थोड़ी सी शौबिंग करने के लिए चला आता हूं देखिन हमारे एरपोर्ट के पास कुछ मिलता ही नहीं है जड़ा से फल भी लेने हो तो इतनी दूर आना पड़ता है आपके लोला नमस्ते चलदे कर आप भर में अधर वादनी ममाचाय प्राकाश्न कुरकुरु स्वाह है पूजा करनी हो तो हिर्दे से करनी चाहिए ठीक बेटी इन्हें प्रसाद दो ना हाँ देवी के तुवार आए हैं प्रसाद तो मिलना ही चाहिए आज पूजा सफल हो गई पावरन प्रसाद मिल गया है आप घरी जाएंगे ना जीप मेरे पास है चलिए दास्तावी हो अच्छा भाई चलो आओ क्या तुम यहां रोज आते हो बाद जब देवी के दर्शन करने हो चला आता हूं अधरी खुची होती है क्या तुम इसी पोशाक में जीप चलाओगे जी नहीं फाज में ठाट है बस अभी आता हूं आये आये बेट ये बेट बेट अरे भाई हां पिशली बार मैं तुम्हारा नाम ही पूछना भूल गया अरून वर्मा और मालूम है क्यों बेटी तुने मुझे पताया नहीं आपने पुछा नहीं बाबा अचा तुम कहां के रहने वाले वह से तुम देली के रहने वाले आप टाजी का कारोबार था अब पिता जी नहीं रहे इसलिए आम सब लोग मत्रा में सैट्ल हो गया अब तुम्हारे घर में कौन-कौन रहे चाचा जी है चाची जी एं और तुम इसने दूर चले आये हो ज तो यहां पर कोई अपना है ना किसी से चान पहिचान है ऐसा क्यों कहते हो जब छुटी मिले तो अपना ही घर समझ के चले आया करो जी खावगा आपको लोग तक्लीफ होगी अरे तक्लीफ काए कि जादस जादा एकाद पहली चाही ही तो प्योगे तो सकता खाने का भी अचा तो बस अगले इत्वार को आजाओ तेंक यू तो बस अगले इत्वार को आजाओ था क्लीफ हाँ तो फिर बाबाठी मिलना ही जखम नहीं जखम था अच यह जड़ा करते है जड़ाची करेते हैं मैंने तो सुना था एप एप वाइफ उसके लोग बहुत बहुत होते हैं तब तो आप में ये भी सुना होगा कि एक चोटा सा जखम बहुत ताग बन सकता है और चोटी से मुलाकात जीवन पर का साथ बन सकती हम अब बैचिए मैं दवा लेकर आखे रहा हुआ कल राज मैंने सपना देखा था सपना चारो तरफ आगी आगी दूए के बादल मशीन गनों की धार-धार टैंकों की घर-गराट व्यानव जंग हो रही है बाग कर अपने प्लेमें बैठ जाता हूं प्लेम स्टार्ट करता हूं जूम आसमान में 300 400 700 की रफतार होते ही वीचे सब्सक्राइब करते हैं तर्वान का नाम लेता हूं आखे बंद करके द्राम से नीचे कूद पढ़ता हूं और जब आंग खुलती है आपने आपको एक अंजाने से शेहर में एक अंजाने घर के सामने पाता हूं तरवाजा खुलता हूं एक खुबसूरत सी लड़की मुझ आप खुली तुसे ही में तो डर रहती कि आपका सपन शायद खतम ही नहीं होगा है अब तुछ शुरू हुआ है मेरा सपना अरुन बाबो मैंने आपके हाथ में दवा लगा कर पट्टी बाढ़ दी है अब आप पट्टी आपने गल्त हाथ बाढ़ गल्त जानती हूं यह क् मेरे सपने में खो गई थी सच हो गा मेरे सपना मूझे क्या मैं तुपर कैसे मालूम अब बाब को अब तो मैं बाद करने हाला था सुन रही है मैं तुम्हें पसंद हो ना तो नहीं प्र आब दो राजी ख़़ऄ और बात कभी नहीं टालेंगे सुन रही हो और ना नहीं करें हाँ वादा करते हैं प्रॉमिस प्रॉमिस देखे दुवसर बात यह है कल हमारे मेस में फंक्षन है और मैं चाहता हूं कि आप दोनों ज़रूर आई आपको आना ही पड़ेगा हाँ आएंगे तो कल मैं पास भी जाते लेने हो आओ किस सोच में फड़ गई हूं कुछ नहीं है खब्राव मत उर्दे मुसे बातन करने आएगा ना मैं शौरन हाँ कहूंगा नरका मुझे भी पसंदे ले बापा दीए धिए भी आपके खाटीड फाल अजवाँ नहीं है विलकाट टुरा आपके अप्रण वादेश इस सोच टीजी आपके ठाटीड अर्वेड बार्य कर दिके बार्टीड कि अपने ओफिसर को कभी अधुरी कानी चाहिए अपने अपने खृप अपना है अब अब उनाजी अफिसाई को तृप गांटल डृप एंदी एंटी। प्रेविए मैं पर भी और कुछ। तर वो... वहाँ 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 नाव कुछ। सर आविए दूसरे कुछ चाहँते हैं तर थाइजमें टुछ। थाइजमेंट हो गया है सव भी कुछी दिन पहले तिन की जान पषान हुई तो क्या हुआ तो क्या हुआ प्लाव में प्लीजू विखिए यह आप नगी जड़र नहीं में आपकी लड़की की नजर में हमारे सबसे बैटरी नजर पर दूरी दोरी दूर मुलागात में मौपत हो गई इसका मतलब है तेज रखतागा दोड़िवान, होगा है? संके रस laugh! और जौन? नवाल, वाले हैट. डिए रही तौनख् ऑड़ीग. दॉन हो एंज के दिखतवा नहां. लिए अरिए्सार लमगान της, нитьteenth खाल में टामें हैं। I कंड़का तामें, ठामेंगस cinnamon Lehr व Max Krushyaud. अभी बिट्रेट टू एर कमोडोर गंगोली दर इस मैशल आप बहुत-बहुत शुक्रिया कि आप लोग मेरे जनम दिन पर मुझे मुझे मुभारक बाद देने आएं लेकिन तरहसल सच पूछा जाया तो जनम दिन की मुभारक बादी एर फोर्स के उन ओफिसर को देनी चाहि कि मुबारक बादी उन ओफिसस को देनी चाहिए जो स्थाउंड बैरियर को तोड़ कर बिजली के तरह आत्मान का सीना चीवते हुए दुनिया से मीलों ऊपर चले जाते हैं अपने देश की हिपाज़त के लिए चाहे वह जंग का वक्त हो चाहे अमन का इस तिलसले में मुच से ज्यादा आप लोगों को समझा सकेंगे फ्लाइट लेटनेंट अरुन क्योंकि हाली में वह एक जबर्दस हाथे से कुज़ चिखें हैं और वह हाथा है मिस वंदनात्रपाधि नेडिजन जेंटलमन फ्लाइट लेटनेंट अरुन हैस फॉलन इन कुछ नहीं है आखे बंद क्यों है तुम्हारी सपने देख रही है तिल की धरकन इतनी तेज़ तुम्हारा नाम पोकार रही है सांसों की रखतार तुम्हारे पास ले आई है कहां से कहां सच विलू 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 आजना बहुत खुश्य तुम मेरी हो मैं मैं तुम्हारा और तुम मेरे हो और मैं तुम्हारी हो जब किसी पुरुष को जिवन साथी की तलाश होती है तो इसके सपनों में ऐसी लड़की की तस्वीर आती है जिसके आखों में प्रेम, त्याग और समर्पन की भावना होती है चांती हो अचानक तुम मेरी जिन्दगे में आए और मेरा सपना पूरा हो गया सच यकीन नहीं आता यकीन नहीं आता वीनू तो पूछो इन बर्फीले पहारों से इन नदी की लहरों से इन बहारों से हम दोनों की दुनों की आवाज एक है जो साथ साथ मिलकर इन बादियों में चुठेगी सुनों इसली और में दोनों मधा तो तो गया क्यों जिन्दगे मिलकरूद मेरा, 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 लिख लिया नाम इससे तेरा, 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 तेरा पुरा कागज था ये मन मेरा, लिख लिया नाम इससे तेरा, सुना आंगल था जीवन मेरा, बस गया प्यार इसमे तेरा तूटन जाएं सपने, मैं डरता हूँ, निस दिन सपनों में देखा करता हूँ तूटन जाएं सपने, मैं डरता हूँ, निस दिन सपनों में देखा करता हूँ नैना कजरारे, मतवारे, ये इशारे, खाली दर रूपन था ये मन मेरा, रच गया रूप इसमे तेरा पूरा का घस्था ये मन मेरा, लिख लिया नाम इसमे तेरा चैन गवाया मैंने, इंदिया गवाई, सर सर राच आगू दू में दुहाई, चैन गवाया मैंने, इंदिया गवाई, सर सर राच आगू, दू में दुहाई कहों क्या मैं आगे, निहा लागे, चिना लागे, कोई दुश्मन था ये मन मेरा, बन गया मीचा के तेरा पूरा काघज था ये मन मेरा, लिख लिया नाम किस पे तेरा बागों में पूलों के खिलने से पहले, तेरे मेरे नेनों के मिलने से पहले कहां थी ये बातें, मुला पातें, ऐसे रातें तूटा तारा था ये मन मेरा, बन गया चादो के तेरा पूरा काघज था ये मन मेरा, लिख लिया नाम किस पे तेरा वहा वुष बाकॉ वहा वहा व.. यहा हुष्ण भी तेरा ज enfor montreो झांची जजिया भी हम विंस क्विग खावत विखिए आसफू तोए वहा हुष्ण ऐाष तुमने कभी बिलियर्स के लिए जी वो मैं जानते शॉट को क्या करते हैं इस अ बैग शॉट इस जुटी तारिफ का ये मतलब वाक या तो तुम मुझे कुछ मजद चाहते हो या यह सर यह सर मैं खास फर्मिशन कमान वड़ अच्छा यह सर वह मुझे प्लेन को उड़ाते हो देखना थो तो प्लेन उड़ा कर देखा दो मिरा मतलब यह वो चाहती है कि जब मैं प्लेन उड़ाँ वो मेरे साथ हूं ना वरूंद इस इंपॉसुबल तुम मालूम होना चाहिए एरफोर्स के प्लेन में कोई सिविल नहीं बैठ सका बार बना सिविल नहीं है वो लड़की है मेरा मतलब मेरी प्यान से और आप तो जानते हैं कि लड़की कैसे होती आप तो एक्सपीरियंस है बिलकुल नहीं बिल और आप ने वाइब से बादा किया हूं तो क्या असे नहीं है जरूरी नहीं बहना पड़ता है जख मार के वाइब लड़की का मतलब समझते हों नहीं आर्मी, नेवी, एर फोर्स, आलिन वां Thank you sir, thank you. My army, navy and air force are also one-on-one, all-in-one. I have been told to do the joyride, sir. And you want me to destroy your joyride for the air force revolution? No, sir, but... But, since everything is fair in love and war, I will give you a chance. Thank you, sir. But flying club aircraft. Okay, sir. And listen. Yes, sir. You are now a married person. Yes. And I have the experience of 20 years. I will give you two classes. Yes, sir. The first class, that you have to do the work. Yes, sir. You have to do the work. You have to do the work. Thank you, sir. Thank you. Thank you. I've never seen such things like this. You know, we're in the middle of the sea. We're in the middle of the sea. What makes you think it's just like pink sun, and the big limiting universe time? I think the world or country? It has been my dreams of significance so far. Nothing is my dreams for. It is my life for my tech. Oh, I of I of I of I and I'm depending on the air force. My life in the air force. It's horrible, Let me go to find out. तुम तुम मेरे हर सानस में हो और भरकन में अब तुम बहुत ऊपर आगे अज आफ़तार भी काफी तेज हो गई है यहनी आश्मान पर पहुंचने के बाद जमीन पर उतरना पड़ेगा और राइट मुख्या जी और बरादरी के लोगों आज इस तुमिश्टर पहवार पर आप लोगों की किरपा से मैं अपनी बेटी चंपा की मंगरी करना चाहता हूं और जिस लड़के को मैं अपना दामाद बनाना चाहता हूं वह हूं हूं हजार देने की हमत है हजार बिना मौल भाव की चाराने की भादी नहीं खरीटता यह तो शारी जिन्दगी का सवाल है दोसो लोगे दोसो आरे मंगलू तूभी तो शादी करना चाहता है बहुत तो शाद्या ना एक हजार अरे सहाब आप इतने बोड़े आफिसर होकर मेरी लड़की से शादी करना चाहते हैं ने मैं चाह क्यों रही तू इस उल्लू को चाहती है अब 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 लू के शाशुर जी जल्दी से खैशला कर दो बरना मेरे शाब खपा होके चल जाएंगे फिस पाश्र पर ही टापके राजा हो गया अरे क्या बात कर रहे हो बात तो पक्की हो गया ना मुखिया जी और ब्रादरी के अब खुशी के मौके पर अपने रीती रवाज के अनुसार अब लोग लुगणी के चार चार खूर अपने गले के नीचे होता रूँ और बापूजी शरुआत आप से कीजिए अरे चाप आरक ऑंचू शाहब को लुखरी आप पुछ न बोलिए यह मेरी जिन्दगी और मौक का शवाल है यह तिरिवाज की बात है शाहब नहीं पीएंगे तो बिरादरी वाले नाराज हो जाएंगे आप तो पीनी पड़ेगी आप लाला जिगारानी बोसल पी देदो पाबा कंटिक बगवान की आप दो माले पर वत की जै हमाल्या पर वकी जै कंची देवी की जै मेंगनी देवी कीजै कि आपको थे जड़ गई है अए तक चोड़ां का जीप तक आई दीव दी जो चलीए हो जो चलीए तुम गाली तक पिल सकोगे? चल सकते हैं, मैं तो उड़ सकता हूँ जाव आप आप उड़ जाएए मैं भी अपने शंपा के पास उड़ के जाता हूँ उड़ के? जाओ, जाओ जाओ जाओ, जाओ, जाओ जाओ अगर मालूम होता है तुम शराब पिकर इस तरह बहट जाओगे तुम्हे तुम्हारे साथ कभी नहीं आती अरे विनु, तुम खामगा कबरा रही हो मैं तु बिल्कुल होच में हूँ देखो, डालिंग, मेरे पास आओ चोड़ दो मुझे अरे नशा शराब को नहीं तुम्हारा तुम्हारा है तुम्हारी आखं़ों का मच्छोो मूझे अरे, विनु, मेरे बात तु शनो विनु, मेरे बात तो सुनो विनु, रुख जाओ अरे, वह पीस Jimelsman यचाओन होजाओ handsome पहार से कूद के अपनी जान दे दूंगा देदो अपनी जान मुझे तुम से कोई मतलब नहीं ठीक है जाता हूँ बाद में पस्ताना नहाँ वेनों वेनों मैं जा रहा हूँ सीरिदा बागो अनके पवास जए हूँ बाद में आपागी जए अरूद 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 गुन गुना रहे हैं भवरे खिल रही है कली कली जरा देखो सजन देमान भोरा कैसे मुस्पाई भाए कली यू शरमाई धूंगट में गोद जैसे छुप जाई जरा देखो सजन देमान भोरा कैसे मुस्पाई भाए कली यू शरमाई धूंगट में गोद जैसे छुप जाई हाई रुद ऐसे हाई कैसे ये पवन चली गली गुन गुना रहे हैं भुमरे खिल रही है कली कली गली गली गुन गुना रहे हैं भुमरे खिल रही है कली कली किसी को क्या कहें हम दोनों भी हैं देखो कुछ खोए हुए हुआ क्या खोए ओए जागे जियां में अर्मान सुच सुए किसी को क्या कहें हम दोनों भी हैं देखो कुछ खोए खोए हुआ क्या खोए ओए जागे जिया में अर्मान सोए सोए रुत ऐसी है कैसी ये पवन चली गली गली गुन गुना रहे हैं भवरे खिल रही है कली कली गली गली कली गुन गुना रहे हैं भवरे खिल रही है कली कली सुनो पास नाओ, खली के बहाने प्यार ना जताओ जाओ चलो बात ना बनाओ, भवर के बहाने आँख ना लडाओ जाओ सुनो पास नाओ, खली के बहाने प्यार ना जताओ जाओ चलो बात ना बनाओ, भवर के बहाने आँख ना लडाओ जाओ पुन गुना रहे हैं भवर के बहाने आँख ना लडाओ जाओ पुन गुना रहे हैं भवर के बहाने आँख ना लडाओ जाओ यहां के देखने लाइक जगों में यह जील सबसे अच्छी है अच्छा इसे आशा जील कहते है आशा जील बड़ा जीब नाम है कहते हैं इसमें पैसा डालकर मांगने से हर आशा पूरी हो जाती है कमालव तो पौरण इसी वग मांगना चाहिए तुमने क्या मांगा मुझे तो बिन मांगे ही सब कुछ मिल गया है तो अच्छा शुखी रहो धळवान भोले ना जोरी बनाए रागे जै शंकर पंडी जी अभी तुम्हारी शादी भी नहीं तो क्या हुआ ये भागवान शंकर का मंदिय है इनके चर्णों में सवगन खाकर माला पिना दूगे तो सदा के लिए दूसरे कहो जाओगे पंडी जी अभी आए जड़ा दोहार जाना दो लोगटा माला एक दूसरे को पनाव पंडी आए जड़ा आए जड़ा एक फोटो की जवालो एक रुपए में एक मिनट में एक कापी आईए क्या खैल हो जाए कि आईए हाँ एक दूसरे को तड़ा महबत से देखते रही है कि अजया अग्या देखिये यह लीजिए वह चाचा फोटोग्राफ तो बहुत ही पस्कलाथ पोटोग्राफ पर भी तब अच्छा है था चालीज वरत का तजुरबा है तो नियाले उसकी कदर नहीं थी वह चाचा तुसी तब चागायो जी एक जाए अलिजिये यहार भी ले यहाज़ागा यहार्वी यहां थे तो यह दो गारिश तुम अपन ही एक बार फिर बंदिर यह ए ओड़ने बच्छे के सादव पोटोशाना क्या बच्छे को साद यह नहीं दीकर एकना तरहले बेटा हो अग्रा कि अरी इसमें शर्मारी क्या बात है सभी की शादि होती है सभी के बच्चे होते हैं इस जरी शादी हो जानी तो हो गई ना कि देखे कि मंदिर माघववान के सामने है तुमने मुझे आर प bogatना मन 추천 तुम्हेत उस एक दूसरे और दिन हो गए थे सब पहली बार मिले वे नँ खब टिनॉ वख लूल वटनल वटनल कोई लुटनल अिरसी, उलाई! सुपाब इसे घुट! यहां पर शौड चीज पने किसी चीज का दर्खार पड़े हमको याद करना सूब रात्री बड़ाजीब आदमियां किनी बगवाज करता है यहां तरदी लग रही है एक इला है कर दो कम बले तो बदल लो आरे बदल भी लो ना तुम्हारी सामने तुम्हें चला जाता हूँ जोना अरे बापा जाता हूँ लेकिन डाटती क्यों हो तरहा प्यार से तो बोलो कमाल है कि लगणिया जला दूँ तर्दी भी कम हो जाएगी कपड़े भी सुख जाएगे बंदना हम जाएगे करो करो झाल झाल पत्ते क्यों चलाती जी अंदेरा अच्छा नहीं लगता कहां है अधेरा तुम जो हो अच्छु आज तीन दिन हुए हैं हमको आये हुए अभी तब तुमारी शायरी खत्म नहीं दिया अभी तो शुरू हुई है मेरी शायरी ये कुलाबी मौसम ये बर्खा के रिंजिम और और मेरी बाखो में तुम चीछ आता है शायरी करता ही रहू करता ही रहू हो जाए रूप तेरा मस्ता ना प्यार मेरा दीवाना भूल कोई हमसे ना हो जाए रात नशीली मस्त समा है आज नशे में सारा जहां है रात नशीली मस्त समा है आज नशे में सारा जहां है आए शराबी मौसम पहता है रूप तेरा मस्ता ना प्यार मेरा दीवाना भूल कोई हमसे ना हो जाए आखों से आखे मिलती है ऐसे बेचैन होके तूफा में जैसे आखों से ठाखे मिलती है ऐसे बेचैन होके तूफा में जैसे मौज कोई साहिल से तचराए रूप तेरा मस्ता ना प्यार मेरा दीवाना भूल कोई हमसे ना हो जाए रूक रहा है हमको जमाना दूर ही रहना पास न आना रोक रहा है हमको जमाना दूर ही रहना पास न आना ऐसे मगर कोई दिल को समझाए रूप तेरा नुस्ताना प्यार मेरा दीवाना भूल कोई हमसे न विनो विनो इतनी परिशाद क्यों है क्या सोच रही है अब में बाबा के सामने कैसे जाओंगे क्यों हमने कोई पात नहीं किया नहीं अरुन हम अपने होश को बैठें जो कुछ भी हुआ अच्छे नहीं हुआ अपने उपर काबू रखने से यह था हमें विनो अब भावनाव की आंदी में इंसान कभी कभी बह जाता है हम भी बह गए लेकिन हमने कोई ऐसा काम नहीं किया जिसके लिए हमें शर्मिंदा होना पड़े हम इश्वर के सामने दूसरे को चुके हैं पती पत्नी बन चुके हैं लेकिन लेकिन जब तक दुनिया के सामने मुष्कुरादो अब तो मुष्कुरादो हाँ चलो कि इनो कितनी अजीब बात है कुछ दिन पहले हम एक दूसरे को जानते तक नहीं से और कुछी दिनों में दो से एक हो गए और अब कुछी दिनों में तीन जाओ जाओ तो जाओ तो नाम क्या रखोगी जब होगा तब सोचोंगी अ वर इसके ताम में लड़की के लिए तो बहुत अब अब पहले लड़का होगा उसके पैदा होते मां सवाहिजाज की सेहर कराऊंगा ताकि अबड़ा होकि वह भी इनके ने इसको से पाइले बहुत है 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 और सुनो है वह सब इसादी की तारीक भी पकिए करते आना क्योंकि तुमारी खोई-खोई नजरे ये बेचायन हालत अब ने से बढ़ाश नहीं होती है बेचाफ लग और सुनियार यह यह वह दिली से पूपड लेते आना इस ताख खत्मों किया लियाँ लियाँ अरे वंदना आ आप यहीं बेट हरिएगा आपकी नमस्ते मैं कहतूँ हम अभी सियलत है बेटे शाफ शलाफ शलाम अरे तुम इतनी दूर आने क्या जरूर थी तुम दूर ता रहे हुँ ना सिर्फ दो दिनी की तो बात है आज और कल परसो आजाओगे जरूर हां और चाज जो दिन क्या करूँगी मैं अब तक मैं नहीं आता हूं इसी से प्यार कर ले ना हमाई शादी की तश्वीर है चलो ते रोरी बाहर है पीनो अब क्या बाकी रहा दिदी कुछ नहीं तुम अभी गेट के पास ख़ड़ा हो जाए जैसे वो लोग आती फिर दिखाए दे मुझे फॉरी ना कि बताए जैने अलो बेटी सब इंसाम हो गया सब हो गया मुझे जरा आने में तेर हो गया तुम मुहा धोलू बूलू कार्थी होंगे अच्छा जीदी वो आगे आगे जा बाबसे के लिए जल दिए मदन जी आप वो लोग नहीं आ सके क्यों मैं बहुत बुरी ख़बर लेकर आया हूं बुरी ख़बर क्या बास हमाद है अरुनका ब्रेन क्रेश हो गया है उसके ख़लत बहुत सीडियस है कहा है वो हॉस्पितल में आप लोग को मैं लेने आया हूं चलो बेखी आप लोग यह थेड़ें आया हूं आप लोग यह थेड़ें आया हूं कि लेटन डेन बंदनाजी आगें है आप इंसे सिर्फ दो मिनिट बात कर सकती है शिस्टर कम अरून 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 विलन विलन फिनो, लोग मत जब मेरा हवाई चहाज नीचे आ रहा था मुझे ऐसे लगा अब मैं तुम से कभी नहीं मिल सकता मौत मेरे सामने थी और मैं जिन्दा रहना चाहता था तुमारे लिए हमारे बेटे के लिए विनो, मेरा सपना याद है ना तुम्हे पुरा करना होगा उसे भी पाइलोट बनाना होगा बनाओगी ना अब तुम बात मत करो चुपचाप आराम करो पहले पहले पेटा ही होगा हमारा पर मदर मुंसे देखना सपूंगा कैसी बाते करते हो तुम तुम जल्दी अच्छे हो जाओगे अच्छे काली सी परचाई किसकी अरून काली सी परचाई अरून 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 हाँ अरून तुमारे बाबा कहा है बाहर है मदन के साथ उन्हें बुलाओ बात मत करो अरून विन्हों मुझे उन से कुछ कहना है अभी नहीं बात में तुम मेरे पात शायद साथा वक्त है नहीं ऐसा मत को तुम ठीक हो जाओगे मुझे उनसे कहना कि हमारे शादी हो चुकी है मंदिर में भगवान के सामने फिर कभी कहना, पहले तुम बिल्कुल ठीक हो जाओ शायद विनू बाद में मौकाने मिले बुलाओ, विनू जाओ जा ती बुलाओ, जाओ मेरे पास वक्त नहीं हो जाओ, जाओ बापा! क्या हुआ बेटी? पापा! क्यो बेटा, बोलो जा है बेटा बड़त बोलो बोलो, बोलो, क्या है? अजवड में आ बेटा बोलोंबेटा बोलो ब投डाब बोलो नहीं, नहीं, अप्राइबु, इस तरह से रोलो कर आप अरुन की आद को बहुत सस्ता बना रहे हैं वो इंडियन एर फोल्स का पाइलिट है, जिसके जिन्दगी हमेशा मौत के साहे में पलती है इसाद आपको पता नहीं, और उनने अपने फर्ज के खातिर जान बुच कर मौत को गले लगाया बंदना जी, ऐसे आदमी की मौत पर आँसू नहीं बाहे जाते, चाद धानजली और पितकी जाती है अपने चीट का मदन जी, आज के बाद में कोशिश करूंगी, मेरी आपकों में कभी आँसू नाएं, कभी आँसू नाएं यहां के देखने लाइक जगों में यह जील सबसे अच्छी है, इसे आशा जील गहते हैं, आशा जील, बड़ा जील नाम है, वहते हैं, इसनों पैसा डाल कर मांगने से हर आशा पूरी हो जाती है, आज कमाल है, वे तो पॉरर निसमागते हैं इसनों मांगना चाहिए, तुमने क्या मांगना, मुझे तो बिन मांगे हैं, सब कुछ मिल गया है तु कहां चली गए थी बेटी, मैं कब से तेरा इंतिजार कर रहा हूँ देख बेटी, मन को जलाने से दुख दूर नहीं होता है, दुख को तो कोशिच करके भूलाना पड़ता है बाबा, मुझे कुछ कहना है तुमसे कहो बेटी, कहो ना यह क्या अंधेरा क्यों कर दिया मुझाले में कहने सकूंगी ऐसी कौँची बात है बाबा, मैं मा बनने वाली गए वाली गए वन्दरा तुभव तुभव पिश्रे रोमत, रोमत, रोमत वन्दरा कल सुभा हम दुनों उस दन्यों के लिए और चले जाएंगे कहां? कहीं भी, किसी दूसरे शहर में तुम्हारी बद्नामी नहो उसका ये एक ही वाय है फिर एक महने में देर महने में वापस आ जाएंगे किसी को कुछ मालूम नहीं होगा देखो बंद्ना जो भूर तुमने की है उसे हमेशा के लिए भूल जाओ नहीं बाबा मैं इसे भूर नहीं कह सकती इसे के लिए तु जीना है मुझे अरी तु क्या करी ये पगली एक कुमारी लड़की के बच्चे को समाज कभी नहीं सुईकार करेगा उसे नफरत की नजर से देखेगा और अरूंट के साथ जब तेरी शादी नहीं हुई वही थी बाबा शंकर भगवान के सामने लेकिन दुन्या वालों के सामने नहीं हुई इसलिए दुन्या इसे कभी नहीं मानेगी लोकलाज का रीत रिवाज का खयाल तो रखना ही पड़ता है अब तो मेरी दुन्या ही अलग है जिसमें न लोगों का डर है न लोकलाज की परवा तू होश में नहीं है बंदना कल जब तेरा बच्चा बड़ा होगा तो लोग उसे ताने देंगे तुछ पर उंगलिया उठाएंगे और फिर एक दिन ऐसा आएगा जब तेरा ही बच्चा तुछे आकर पूछेगा कौन है मेरी पिता अब क्या जवाब देगी बापा नहीं बेटी ए गलती को निभाने के लिए दूसरी गलती नहीं की जा सकती मैं जो कुछ कह रहा हूँ तेरी भलाए के लिए चल कल ही हम लोग यहाँ मैंने फैसला कर लिया है जब तक जिन्दा रहोंगे उनके आरात ना करती रहोंगे और उसके लिए हर मुश्किय हर मुसीबत के सामना करोंगे ठीक है बेटी तुझ में जब इतनी हिम्मत है तो मैं भगवान से प्राफ्थाना करूंगा वह हमेशा तेरी मदद करें आये नमस्ते आप है अरुन के साथ आजी जी हाँ हम बागदुगरा से आए मेरा नाम है गोपालते पाथी यह है मेरी बेटी बंदना बैठिये बैठो बेटी जिस दिन वो भयानक दुरगटना हुई उस दिन सुबह मुझे अरुन का तार मिला था कि वो आ रहा है और दोपायर को ख़बर मिली कि वो नहीं रहा है अरुन ने आपको कभी कुछ लिखा था बंदना के बारे में नहीं तो अरुन के बच्चे की मा बनने वाली है ताच्यों भै अरुन ने कभी कुछ नहीं कहा मुझे वो तो हर बात में मेरी सला रेता था मुझे बताये बिना उसने शादी कैसे कर ली अजी सुनते हो जरा भीतर आना माफ किजी मैं अभी आया मैं अभी आया क्या है क्या है जंदा आप भीतर बताती है बात क्या है उस बुड़े और उसकी लड़की को फॉरण घज से निकाल दो क्या कहें ये योगता मैंने सब सुन लिया है आरुन के मरने के बाद उसकी जैदाल हम लोगों को मिल दे अभ्या इस चोक्री को घर में रखे उसका हिस्सा वापस करना है मेरे पटी की अचानक तब्यत खराब हो गई आप लोग जा सकते हैं ऐसा में कहिए ये आपकी बहू है बहू? किसकी बहू? कहा की बहू? मेरा अज्याकारी भतिजा जो बिना पुछे घर से कदम बाहर नहीं रखता वो मुझसे बगर पुछे शादी कर लेगा वहां होई शादी? कब होई शादी? किसके सामने हुई? इश्वर के सामने बहुत खुब शादी हुई इश्वर के सामने और जिसने शादी की वो विचारा दुनिया से चल बता ना कोई गवान ना कोई सबूत ना जाने किसका पाफ हमारे गले मड़ने चले आई है नहीं नहीं भगवान के लिए विश्वास कीजिए ये बच्चा अरुन का ही है मेरी बेकी और उसका होने वाला बच्चा ये दोना आपके खांदान के अमानों था है बन कीजिए बख्वास हमारे खांदान में बहुए शादी से पहले बच्चा लेकर नहीं आती ले जाए इसका लंकनी को यहां से मैं हाज ओरता आप भागवान के लिए इसके हाल पर जरा तो रहम कीजिए अगर आपने इसे स्विकार न किया तो यह बेचारी जाएगी कहां कहीं भी जाए गंगा की गोद है रेल की पत्रियां है और अगर तुम इसके असली बाप हो तो इसे जहर क्यों लिला कर दे देते बाप बाप त्रफागी जी और न कहीं और न कहीं और न कहीं ए ठीकर भगवान ही ने जिसे कहीं का नर्खा उसके लिए इंसान से दया के आशा रखना मेरी भूल थी शमा की जेगा मैंने आपका अंदमोल समय नस्ट किया बगवान आप लोगों को सदा सखी रखे चल बेटी चल बेटी बट हो बेटी तुम जा बाबा मुझे अप्टी किसमत पर छोड़ दा वीनू अज मेरी बज़े से तुम्हारा कितना अपमान हुआ इससे इससे मैं मर जाती थी तो अच्छा होता छी छी बेटी ये तुक अच्छी बाते कती है भगवान ने मुझे क्यों जिन्दा रखा उनके साथ ही क्यों ने उठा लिया देखी तुझे उसका सपना पूरा करना होगा बनेगी आशा एक दिल तेरी ये निराशा काहे को रोए काहे को रोए सफन होगी तेरी आराधना काहे को रोए चाहे जो होए सफन होगी तेरी आराधना काहे को रोए दिया तूते तु है माटी जले तो ये जो थी बनी तूतिया तूते तू है माटी जले तो ये जो थी बने बहे आसू तो है पानी रुके तो ये मोती बने ओ ये मोती आखों की तूजी है ये नाखों ये साहे को रोए साहे जो होए सफल होगी तेरी आराधना काहे को रोए समाज आये इसमें तूपा जिया तेरा साधर समान समाज आये इसमें तूपा जिया तेरा साधर समान नजर तेरी काहे नादान शलक गई गाधर समान जाने क्यूं तूने यूं आसू बलसन मैन भिगोए आहे को रोए चाहे जो होए सफन होगी तेरी आराधना आहे को रोए कहीं पे है दुख की छाया कहीं पे है खुशियों की धूप कहीं पे है दुख की छाया कहीं पे है खुशियों की धूप दुड़ा भला जैसा तभी है यही तो है बग्या करूप पुलों से काटों से माली नहार पिरोए आहे को रोए चाहे जो होए सफन होगी तेरी आराधना सफन होगी तेरी आराधना काहे को रोए काहे को रोए काहे को रोए तुम्हारे दिल में कोई ऐसा दुख है जिसे तुम छुपा रही हो तुम चाहो तो मुझे बता सकती हो अपना दुख किसी को बताने से मन हलका होता है बेटी और हो सकता है मैं तुम्हारे कुछ मदद कर सको मेरी मदद कोई नहीं कर सकता डॉक्टर फिर भी मैं आपको बताऊंगी सब कुछ बताऊंगी मैं आपको बताऊंगी मैं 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 तुम इतना घबराती क्यों हो सिर्फ सुबा तक ही तु दूर रहेगा तुमसे सुबा नौबजे ऑफिस खुलता है आकर उसे बोड ले ले पिर तुम्हारा बेटा कानूनी तोर पर हमेशा के लिए तुम्हारा हो जाएगा चलो आप मैं मैं एक बच्चा गोद लेना चाहती हुए आप? आप शादी शुदा है जी जी नहीं आम तोर पर बच्चा वही लोग गोद लेते हैं जिनकी अपनी संतान नहीं होती मेरा कोई नहीं है अकेले खर में जी नहीं लगता इसलिए मैं सौरी आई देखिए सब चोटे बच्चे इस कमरे में यह एक साल का है यह बच्चा मुझे चाहिए इतना चोटा जी हाँ यह बच्चा मुझे पसंद है इतना चोटा बच्चा पालने में आपको बहुत तक्रीफ होगा जिस मा का अपना बच्चा होता है वो भी ताकिर पालती है अगर आपको पसंद है तो मुझे क्या इतराज हो सकता है यह बच्चा नर्स को दे दीजिए नर्स आप मेरे साथ आफिस में आईए आईए चोटे बच्चे के लिए क्या क्या चाहिए आपको मालूम है यह तो मैं आपको लिस्ट देता हूँ यह दीजिए इसमें जरूरत की सब चीज़े लिखी आप बादार से खरीद लाएए तब तक मैं फार्म तयार करके रखता हूँ नमस्तर नमस्तर मातीजिए यह देखे आपने जो लिस्टे थे मैं उससे भी जादा चीज़े ले आई हूँ इससे कहते हैं तक्रीफ जो बचा आपने पसंद किया था यह सब उसकी किसमत में नहीं क्या बात यह है कि आपके जाते ही एक सज्जन रहे जिनकी बीवी को में तीसरी बार मरा वबच्चा पागा है अगर यह बात उसे मालूम हो जाती शायद वो जिंदा ना रहती उनकी जान बचाने का थीक ही रास्ता था त्योसे दूसरा बच्चा दे दिया झापने उसे मेरा बच्चा देदिया आप तो सिर्फ अपने कितना बड़ा अनत कर दाना ये क्या क्या आपने आप खामखा इतनी प्रेशान हो रहे हैं आई ये दूसरा बचा पसंद कर देंगे नहीं मुझे सिर्फ वही बचा जाए इसके पास है लेकिन उन्होंने वह बचा खानूनी तोर पर गोद लिया है अब वह आपको नही बचा लाए थे नहीं है अपकर लणा ताश्रम से बच्चा लाए थे ना क्या वह बच्चा आप से पहले मेने पसंद किया था अब वो गल्थे से दे जिया गया वो मेरा है वो बच्चा मुझे चाहिए आप महीं बने करके तरो तुम अंदर आप आप बैचो अजरहा इस तयर आराम से बता है तुम कौन हो औक्या चाहती है आपकर नाम राम्कृषाट सकसेना है ना मेरा नम बंदन्अ है आप इस बच्चे को गोलिया है वो मज़े चाहिए क्यूं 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 क्यूंकि मैं उस्की माँ हूँ तुम उसकी माँ तो फिर तो अनातास्रम के सामने नहीं हुए थी, इसलिए मजबूर होकर मैंने अपने बेटे को अनातास्रम के दर्वासे पर छोड़ दिया, ताकि दूसरे दिन सुबह जाकर मैं उसे कानूनी तोर पर गोद ले सकूँ, और विश्वास कीजी, मैं सच कह रही हूँ, मैं साबिक कर सकत मैं उसके माँ हूँ, मैं हस्पिताल सुस नौस को भी बुला सकती हूँ, कोई जुरूरत नहीं, मुझे तुम्हारी बात पर पूरा विश्वास है, पाप मेरा बेटा मुझे वापस कर देजी, वो मेरे जीने का एक ही सहारा है, वो मेरे पती की अमानत है, तो उसे हमारे घर करने दो, कभी नहीं, पाइस करने से क्या फाइदा है, तुम आवरत हो, अकेली हो, बच्चे की परवरिश करने के लिए, तुम्हे हर कदम पर मुझेवातों का सामना करना पड़े जा, लेकिन तुम कर नहीं सकोगी, दुनिया कितनी जालिम है, यह मैं तुम से जादा जानत तुम ही फैसला कर लो, इस घर में पल्ले में तुम्हारे बेटे की भलाई है यह नहीं, आपका कहना हत तरह से ठीक है, लेकिन मैं उसके बीना कैसे जीओंगे, कैसे दूर रह सकूंगे उसे, तुमने शायद ठीक से सुनाने, उसे दो माओं का प्याद मिलेगा, तुम हमेश बच्चा तुम्हारा है, यह मेरे और तुम्हारे सिवा किसी को मालूम ना हो, मगर बच्चे की खातीरी यह वादा तुम्हे करना ही पड़ेगा, यह वादा करती हूँ, और आपका यह एहसान, इसकी जुरत नहीं, आशू पोच्टा, चलो मेरे साथ, आप, आप, रोक्यों क्या हुआ है, क्या हुआ है इसे, पता नहीं कबसे रो रहा है, चुपी नहीं होता, लाइए मुझे देजिए, कौन ही जी, हॉस्पिटल से आई है, डॉक्टर साब ने भेजा है, तुम्हे कहा थे ना, तुम्हे भी बहुत कमजोर हूँ, बच्चे की देखवाल के लिए कि किसी बुठी औरोत के लिए कहा था, ऐसी थोड़ी, जिसके अपने बच्चे हो, बच्चा पानला जानती हूँ, मैं जानती हूँ, बच्चों के अच्छी तरह देखवाल कर सकती हूँ, मुझे एक मौका तो देजिए, मैं बच्चे को इस तरह समालूंगी, कि आपको बिलक आज दोना, लो, सुना इसे लिए, लेखा, फॉरन चुप हो गया, मुन्ना तो राजा बेटा है, राजा बेटा कभी नहीं रोता, इसका क्या नाम रखा है अपने, मुझे तो सूरज नम पसंद है, सूना अपने नम, सूरज, सूरज बेटा, सूरज की तरह चमकना, दिन र को भी सारी दुनिया को जागना पड़े, अबापा आदाम कीची, मैं इसको बाहर के कमरे में ले जाती हूँ, इदर लो, मेरे पासला, मैं नहीं चाहती, कि मेरा बेटा हमेशा नर्स की गुद में रहे, और अपनी मा को फूल जाए, तुम जाओ, जब जब ज़रूरत होगी मैं बुलालूंगी, जातक तुम्हारे बेटे के इतने पास होकर थे, कितने दूर हूँ मैं, कैसे पुरा करूगी तुम्हारा सपना कि अकेली कौन सा हरा देगा मुझे तुम्हारा बेटा अभी से हिम्माथ हार रही हो तुम्हें तु जीवन भर दुरभागे से लड़ना पड़ेगा अपने बेटे का भाग्य बनाने के लिए लो कुछ देर इसे अपने पास रख लो अनिता के जागने से पहले वापस कर देन मुझे मैं तेरी माँ हूँ माँ अपने बाबा का सपना पूरा करना है तुझे पाइलट बनना है बहुत बड़ा पाइलट समझे बनेगा ना आज एक साल के बाद तो अपने मा के साथ अकेला है आज एक बाद तो मुझे अपने मा कहें का पुकार बूलना मा बोल नहीं सकता बड़ा होकर बोलेगा ना मेरा राजा बेटा बड़ा होकर तुआकाश का राजा बनेगा अपने बाबा की तरह बनेगा ना चंदा है तू मेरा सूरज है तू ओ मेरी ओखों का तारा है तू चंदा है तू मेरा सूरज है तू ओ मेरी ओखों का तारा है तू जीती हूँ मैं बस तुछे देख रके इस तोटे दिल का सहारा है तू चंदा है तू मेरा सूरज है तू तू खेले खेल गई मेरा खेलाना है तू तू खेले खेल गई मेरा खेलाना है तू जिससे बंखी हर आशा मेरी मेरा सपना सलोना है तू नंधा सा है कितना सुन्दर है तू छोटा सो है कितना प्यारा है तू चंदा है तू मेरा सूरज है तू पुरवाई बन में उडे पंची जमन में उडे राम करें पपिको के बड़ा तू बन के बाद लंग गन भी उडे जो भी तुझे देखे वो ये कहे किस मां का ऐसा दुनारा है तू चंदा है तू मेरा सूरज है तू ओ मेरी काफों का सारा है तू जीती हूँ मैं बस तुझे देखर के इस तूटे दिल मां सहारा है तू चंदा है तू मेरा सूरज है तू हाई जिदी अरे शाम तू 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 अचालग कैसे आ गया क्यों तूम हैरान क्यों होगे मेरा केबल ने मिला नहीं तो बस यहीं मार्क आ गया इंजूस्तां कभी कोई चीज वर्फ पर नहीं मिलती खेर ठोड़ो तार के बले मैं खोद आ गया ना तू बदल गया है तू ओ दिदी कमों लेट्स गोई प्लीज दूनिया सारी बदल गई लेकिन दीदी तूमारे घर के हाला तूम ही तक मैं आगया हूँ सारे घर को मार्डनाइज कर दूगा यह देखो दीदी मैं तूमाले क्याचा लेया हूँ तूमाले है इसप्रेट यह परफ्यूम यह मुन्य के लिए मुन्या कहा है अभी तक मैंने इपनी माले को देखा था अभी बलाती हूँ कहां चल ले गई थी मुन्य को लेकर ते पार्क में ले गई थी इसके मामा जी आया है इससे देखने के लिए तरस रहे कितना बड़ा हो गया मुन्ना और काफे खुबसरत भी तुम्हारे साथ ही रहता है मुन्ना जी हाँ वंदना इसे अंदर ले जाओ अरे सुनो मुन्ने को मेरे कमरे में ले जाओ मैं इसके लिए बहुत सारे खिलोने लाया हूँ आया तो था सुरज निकलने की तस्वीर खिचने मगर चांद नजर आ गया चांद हो तुम्हारी जैसी खुबसूरत लड़की को चांद ही कहते हैं आपको मुझ से इसी बाते नहीं करनी चाहिए बस यहीं तो मार खा गया हिंदुस्तान मुन्ने के दुद का टाइम हो गया अरे सुनो तो तुम तो मुझे गलत समझ बैठी तुम्हारी सिर्फ एक तस्वीर लेना चाहता था मेरी तस्वीर हाँ हाँ बस तुम यही खड़ी रहो बस आइसे ठेड़िये मैं भी आई मामा लेंगे हाँ बेठा सूरज के साथ एक तस्वीर खीच कीजिए ना अरे मैं तो समझा तुम कपले बुपले बदरने मेक अब कर चल दिकीजिए ना अच्छा जरा स्माइब कब मिलेगी तस्वीर यही कर शाम तक मुझे कापी देंगे अरे तुम यह कापी की बात करती हो तुम जो चाहो मैं तुम्हें दूंगा चल मुलना अरे सुनो तो ओ हो अच्छा आप मेरे कंडिया में काफी देर से निताल कर रहा है मगर किसलिए यह कामन मैं तो तुम्हें सिर्प तस्वीर दिख लाना था तुम्हें तस्वीर के लिए शुक्रिया अच्छा लेकिन रात के वक्त आपका मेरे कंडिया मैना चीक नहीं शूर नहीं क्योंकि मैं एक नौकरानी हूँ आपके साथ बात कर सको यह मेरी आवकात नहीं यहीं तो मार खागया हिंदुस्तान यूरोप में नोकर और मालिक में कोई फर्क नहीं होता नहीं कोई भी किसी से नहुपट कर सकता है आपके इसी बात के एक थियो शरमानी चाहिए मैं तुम्हारी तुम्हारी ळीए तुम भी अक्यली हो मैं भी अक्यला हूँ तुम भी जवान हूँ मैं आपका हाथ जोड़ती हूँ यह तो गीवन तेक का जमाना है, मैंने तुन्हे खुश किया, अब तु मुझे खुश करो डाले निकल जाएगी आसे, वन्हे मैं शोर मचाओगी शोर मचाओगी, तो दिद्धी जाग जाएगी, इसी वक्त गर से निकाल देगी और मैंने चाहता, तुम इतनी जल्दी इस घर से चली जाओ, लड़की जब मुझे थपल मारती है, तुम मैं बुरा मी मालता हूं, दायरी में उसका नाम नोट कर लेता हूं, और एपन एप दिन साब किताब बुरा कर लेता हूं, कुट नाइट मैं इसरा बाहर जा रही हूं, वापस लाटने में थोड़ी देर होगी, और बुरने का स्कूल से आने का टाइम हो गया, उसके लिए जूस बना देंगा, जी हां, घर में कोई नहीं है, ज़रा ख्यान रखना, जी आप, हाँ, मैं, दीदी नहीं है गर में, जी नहीं, वो भी बाहर गई है, बाहर गई है, दीदी को मैंने ही चली फोन करके बाहर दे जाता, आपने, क्यों, याद है, उस दिन मैंने तुम से कहा जब कोई लड़की मुझे थपड़ मारे तो मैं बुरा नहीं मांता है, उसका नाम ढायरे में नोट कर लेता हूँ, और फिर एकने एक दिन उसका हिसाब किताब पूरा कर लेता हूँ, आज उतीना किया है, आगे मत बढ़े, बहुत दर्पा चुकी, लेकिन आज मैं तुम् मैं अपने गले से लगाना चापा हूँ डालें, कम ओन, किल में या केस कब तक जिद करोगी तुम, कब तक बच करोगी छोड़ दो मुझे करोगी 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 यूझ बहुक और चर्ड़ ममजड़ दो dein दो exists जज ह्रॉब म об cooperate कर दो दिम से 좋ниц धिएटर इए जजした झार आग मामा, सूरज, कुछ नहीं हुआ, कपला मत बेट, कुछ नहीं हुआ, तुम्हें कुछ नहीं देखा, इसके बारे में तुम्हें कुछ नहीं बालू, समझे, आओ, आओ मेरे से, जा, अपने कम्रे में जा, और कपला बदल लो, और इसके बारे में तुम्हें कुछ नहीं तुम आप है मेरी करसा, जा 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 इन प्रेश जिस आपने सुच तूझा उज का ध। प्रेशा का प्रेश क्या गाओ ुट गह हो जा बाइया, बाइया, खुल, ये के खुल, शाह, बाइया, मेरे बाइया, मेरे बाइया का किसने खुन कर दिया, तुने, तुने मेरे बाइया का खुन किया, तुने खुन किया, तुने मेरे बाइया का खुन किया, तुने मेरे बाइया का खुन किया, तुने मेरे बाइया का खुन े में ने A इह गून मेंुझे बंदना कैसे हैं आप दीदी कैसी है सब ठीक है तुम्हारा बेटा भी मज़े में है सूरज बंदना अचानक यह सब क्या हो मैंने कभी सोचा तक नहीं था कि तुम्हें इस रूप में देखूंगा तुमने अपने लिए वखिल तक नहीं करने दिया जानती हो तुम्हें कम से कम 14 साल के लिए सजा हो जाएगी जानती हूं मैंने खुन किया है मुझे सजा मिलनी चाहिए मेरी तरफ देखो बंदना खुनी किसी से इस तरह आख नहीं मिला सकता उसके जहरपे स्वावी मान के इतना तेज नहीं होता बंदना आज तक मैंने देवी देवताओं को पत्थर की मूर्तियों के रूप में ही देखा था लेकिन आज देख रहा हूं एक जीधी जागती देवी को इंसान के रूप में एक मा के रूप में यह आप क्या खे रहे हैं आप मुझे शर्मी नमत कीजिए कोई भी मापने बेटे को बचाने के लिए वही करती जो मैंने किया ठीक है बंदना लेकिन तुम अपनी जिंदगी के 14 साल जेल में कैसे विताऊगी अपने बच्चे से दूर कैसे रह सको भी आपके भरोसी इस विश्वास के सहारे कि आप अपने बच्चे की तरह उसकी परवरिश करेंगे उसकी पढ़ाय लिखाए में कोई कमी नहीं होगी और एक दिन वो एफोस का बहुत बड़ा पाइलट बनेगा 14 साल क्या है देखते देखते बीच जाएंगे जब मैं जेल से बाहर आऊंगी मेरा बेटा 22 साल का होगा उसे देखते ही मैं अपने सारे दुख फूल जाओंगे तुम्हारे बेटे को एक अच्छा इंसान और पाइलट बनाने के अलाबा मैं उसे एक बात और सिखाऊंगा क्या तुम्हारी पूजा करता नहीं नहीं उसे भूलकर भी यह न बतलाएगा कि मैं उसकी मा हूँ उसे कभी नहीं पता चलना चाहिए उसकी माँ जेल में थी वरना वरना वो दुनिया में सर उठाने ही सकेगा ठीक है नहीं बताऊंगा आपका वक्त खतम हो गया है इन्हें अदालत ले जाना है बंदना एक बार अपने बेटे से मिलने के लिए जी नहीं चाहता है नहीं मैं नहीं चाहती है कि आप उसे जेल या अदालत के नजदिक भिलाएं आओ कि आओ कि आओ कि आओ कि आओ कि बैठो कि अच्छे वर्ताओं के लिए सरकार ने तुम्हें दो साल पहले रहा कर दी कि अब कर जाना चाहती है कि मालूम नहीं कुछ सोचा नहीं मैंने तुमने दिन राम परशाद जी के बारें पता लगवाने के लिए कहा था मैंने पता लगवाया लेकिन अब वो इस नहीं रहे क्या और उनकी पत्नी उनका बेटा उनका भी कोई पता नहीं चला अब वो लोग उस श्याह में नहीं है मैंने तलाश करने की बहुत कोशिश की मगर कोई बता नहीं सका ओँ इसलिए मैं जानना चाहता था कि तुम्हारा कोई और रिष्टदार है जी नहीं कोई नहीं है तुम कहां जाओगी कहां जाओंगे मैं तुम्हारी कोई मदद कर सकता हूं अगर, अगर आप मुझे कोई नौकरी दिला दे, मैं तो भूल गई थी, मैं तो एक मुझ्रिम हूँ, मुझे नौकरी कौन देगा, अब तो कोई शरीफ आदमी मुझसे बात तक नहीं करेगा वंदना, एक बुड़े जेलर के घर में उसकी बहन बनकर रह सकोगी जी, कल मैं रेटायर हो रहा हूँ, तुम्हारी तरह कल मैं भी जेल से रहा हो जाओगा, देली में छोटा सा खर है, वहां मेरी प्लेटी है, कॉलिज में पड़ती है, बचारी की मा नहीं, दूसरा कोई अगर तुम उसकी जिम्मेदारी लेलो, तो मुझे बड़ी खुशी हो, लेकिन आप इतनी बड़ी जिम्मेदारी मुझ पर सौपेंगे, जो बारा साल तक जेल में रही है, उसे, इसलिए तो तुम्हे समझने और पैचानने का मौका मिला, भले बुरे को पैचानने में, जे आपको बड़ा खुश्कितन समझू, मुझ जैसी बदनसीद को सहारा देकर, एहसान तो करी रहे है, शर्मीन दमत किजिय भाई साहब, मैं जिन्देगी की आखरी सास तक, आपकी ये महवानी भूल नहीं सकती, आपकी, सेथा रओमारान, समाननी कानुबी, एहसु आएगाो के वहांए, एह सbahnतर शी मेल, आओ ऐसे ढ़ा नहीं, आओ आओ नाओ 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 रेदु मार अंदे होंगी अभी मुलता हूं रेनौ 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 क्या है टी सलाम साप इटा बेटी जेलर साहब जब बीस साल तक आपने जेल को अपना घर बनाया तो अब यकीन आप अपने घर को भी जेल बनाना चाहेंगे इसलिए मैंने यहां पी जेल का महौल पैदा करने की कोशिश की है शरीव केंच शरा करो बेल काओ जलाओ यहीं बदलेती हूं वान टू खैड़ो कुछ शरम आरम है कि नहीं? ओ डैड़ी आपसे क्या शरमाने? जो चाहती वही करती है डैड़ी देख लिया आपने? मेरी प्यारी दुलारी बेटी क्या ख्याल है इसके बारे में? बहुत सुन्दर और बहुत ही भूली तो किसी बात पर हाथ मिलाए? नए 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 आप मिलाने से काम नहीं चलेगा यह बंदना जी है मैंने बहन बना कर यहां लाया हूं अब ही हमारे साथ ही यहां रहे ही अच्छा? चलो पॉंचो इनके अरे अरे जीते रहो बेटी डैडी ने आपको बहन बनाया है तो आप मेरी अंटी हूई आज तक मेरी जिंदगी में एक ही कमी थी मा की लेकिन आपको देखते ही मुझे ऐसा लगा कि अब वो कमी भी नहीं रही नचाने क्या बात है आपकी जहरे में मा बेटी मा की जगा इस दुनिया में कोई नहीं ले सकता मगर यह बादा कर सकती हो आज से तुम्हे मा की कमी कभी नहीं महसुस होगी तो चली आप सबसे पहले अपना घर देखिए फिर नहाद रोकर खाना खाकर आराम से सो जाएए फिर जब आप उठेंगी तब मैं आपसे बहुत सी बहुत सी बहुत सी बहुत सी बहुत सी बहुत सी बात करेंगी एए आँटी को पाती डाडी को बिलकुल भूल गए मुझे यह भी नहीं पूछा क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए मुझे मालूम है आपको क्या चाहिए एक कफ गरम चाय उसमें अद्रक और काली मिर्ष चाहिए हाजर है चल्ली आज़ एक बात पुछो साफ हाँ पुछो आप तो आप कभी जेल खाना नहीं जाएंगे ना चाह मतलब बड़ा लगता है साफ आप हमेशा दो चार दिन के लिए जेल खाराते है फिर जेल खाना चली जाते है अब हम जेल खाने नहीं जाएंगे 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 ज़ामा नानी की गरम भाणी लगता हो चलो जी सर्व अच्छान्टी मैं चलूँ वरना देर हो जाएगी एरपुर जाकर सहली को रिसीब करना है रेनु जी क्या नाम बताया सहली का नाम अम्य कमला हम तो अब वो माधुरी से कमला बन गई हाँ अच्छी बेटो रेनु बेटी तुम जैसे अच्छी लड़की के लिए जूट बोलना बहुत मुश्किल है मुझे आपसे जूट बोलना भी नहीं चाहिए झालती होगी दरसल वो एक लड़का है बहुत अच्छा लड़का है तुम्हारे पीताजी को मालूम है अभी तक नहीं आपको मेरी मदद करने होगी मेरे साथ एरपोर्ट चलिए उसे खुद मिल लीजिए और अगर पसंद आजाए तो डादी को ऐसी पठी पढ़ाईए कि उन्हें भी पसंद आजाए और मुझे पसंद नहीं आया तो इस बात का पैसला उन्से मिलने के बाद ही कीजिए चलीना जी प्रीज चलीना रेना यही प्रवलेप नहीं नहीं आजी यह नहीं है रेना प्रकाश जी वो नहीं आये जब मैं आगया हूं तो वो भी जरूर आएगे पहले प्रकाश आता है फिर सूर्ज निकलता है देखिए वो रहा आपका सूर्ज आज देखी वो देखी वो रहा सूर्ज हाई देखिए वो रहा आपका सूर्ज हाई देखिए वो रहा आपका सूर्ज हेलो रेनु स्वीटी अरे तुम तो रो रो के मेरी याद में कितनी मोटी होगी इन पैट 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 या कर रहा हो मेरी आंटी मेरे साथ आई है आंटी यह है सूर्ज हेलो आंटी हाई हाई है आप आपको पहले मैंने कहीं देखा है मुझे नहीं बेता मैंने तुम्हें कभी नहीं देखा इत्स ट्रेंज ताजू भें कितना जाना पहचाणा से चैरा यह तुम्हें मालूम है मैं आंटी को अपने साथ क्यों लाई हूँ तूम अगर इन्ने पसंद आए तो यह तिस्वादी से तुम्हारी सिफ पारिश करेंगी मतलब ये कि तुम्हारी किसमत का फैसला आपको लड़का पसंद है या नहीं है एक मिनट बैसला सुनाने से पहले यह सोच दिजिए कि अगर मैं आपका बेटा होता तो आप क्या करती मैं, मैं, मैं जल से जल्द तुम दोनों की शादी की तारिक पत्की करते थी Oh, your auntie, so sweet. आप यहाँ भी ठैरिये, मैं पांच मिल में त्यार हो, क्या थो? अभी, अभी गया, अभी आज? अदर आओ, बेठी? नहीं, आँटी, बाद में आँगा. पुड़ी देर के लिए हाँ, चाई पी के चले जाना? आँटी, आदे घंटे के अंदर-ंदर मुझे आपने चीफ को हाजरी देनी है, I must report, बाद में आँगा. अच्या, बेठी, अच्या, बेठी, अच्या, बेठी, तो में जान पुच के लाँ चोल के चलेगी? क्या मतलब? चांस. किस बात का चांस? मैं समझे? नहीं समझे? नहीं समझे? समझे जाओगी. जूँटो, कोई देख लेगा तो? यह, कब होगी? क्या? मरिशादी. रेनू, अब नहीं आजाता. जी चाहता है, इसी वक्त. इसी वक्त? इस वक्त तो तुम्हे अपने बस को हाल स्री देनी है. ओ माइगाद, तुम्हें देख के मैं सब कुछ फूल जाता हूँ. इवन माइसल. इस बंदा मेट रहेगा है? आज आज आज़ेगो. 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 बिमासेगो. आज़ेगो. अब्सोन नाज़ेगो. यहां. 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 आव ना, चलो मेरी समझ में यह नहीं आता है कि जब कि इतना बड़ा घर है इतने बड़े-बड़े कमरे हैं फिर मुझे टेरिस में क्यों लाय जा रहा है जब से तुम आय हो हम तन्हाई में नहीं मिल सके मैंने सोचा शायद अखेली में तुमें मुझसे कुछ कहना हो राइट, मैं तो बड़ा बेचैन था अच्छा, क्या? कल रात मुझे एक सपना आया क्यासा जबने? पहले मसका लगाओ बोलो ना सूरज एक अजीब सपना बताओना क्या था? जंग शुरू हो गई दुष्वनों का प्लेन साथ इतने मैं? मैं चार्ज करके रेडर की तरफ जाता हूँ और अपने प्लेन के साथ उसके बाद अँटी आप मैं कपड़े सुखाने आया थी जा रही हूँ अँटी वो तो हम युही ज़रा हवा खाने उपर आगए थी अँटी यह जूट बोल रही है शीज़ लायर यह मुझे चट पे लाई थी जान दिखाने के लिए और कहती थी कि चट पैसे चान नारियल के पेड़ों के बीच में से बहुत खुबसूरत लगता है जूटी जूट आँटी यह जूट बोल रहे है मुझे मालूम है बेटा लेकिन आज तामा वश्चा है चांट तो ऐसे ही नहीं देखेगा फिर भी तुम देख सकोगे आँटी जम निकलेगा है नहीं तो तुम जिस चांट को देखना चाहते हो वो यह है आँटी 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 आप मुझसे बादा कीजिए बोलो बेता अगले जनम में आप मेरी मा पनेगी मैं तो अब भी तुम्हारी मा हूं तुम दोनों बाते करो तुम्हें चाय बना के लाती हूं थैंटी आँटी फाहरी अंटी और डायो है तुम्हारी अंटी किकिनि अच्छी है नाचानalen क्या बात है पुऩ्च्ज के मिरी तरफ देख्ती है मुझे कुछ हो जाता है और जब मैं देखती हूँ अर्या जब तुम देखती हो तो घजब हो जाता होश उडग आप चीज आते हैं दिल पर काबू नहीं रहता है चुट्टी हो जाती चुट्टी अच्छा सिर्फ देखने से नहीं प्यार से देखने से अपर चीज यह अज़ है लोग तो पागल हो जाते हैं पागल अब यह वह जाता अगर तुम मुझसे प्यार ना करती है यह कि ने कहा क तुमसे करूंगा उसका जवाब सस्तर देना तन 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 अच्छा तो यह बताओ बागो में बाहर है मैंने पूछा बागो में बाहर है है कलियों पे निखार है तो तो तुमको मुझसे प्यार है ना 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 तुमको मुझे प्यार है वागों में बाहार है छोड़ो हटो जाओ खकड़ो ना बैया आओना मैं तेरी बातों में सेओ छोड़ो हटो जाओ पकड़ो ना बैया आओना मैं तेरी बातों में सेओ तुमने कहा है देखो देखो मुझे सैया बोलो तुमको इकरार है पिर भी इनकार है तुमको मुझे प्यार है बागों में बहार है तुमने कहा था मैं सादुख सहूंगी छुपके पिया तेरे मन में रहूंगी मैं सब कहूंगी लेकिन वो ना कहूंगी तुमको जिसका इंतजार है है ओ फिर भी तकरार है है ओ तुमको मुझे प्यार है बागों में बहार है अच्छा चलो छेरो आगे कहानी होती है क्या बोलो प्यार की निशानी अच्छा चलो छेरो आगे कहानी होती है क्या बोलो प्यार की निशानी मुझे पे चैन रहती है बेम दिवानी बोलो क्या दिल बेकरार है मुझे पे एतबार है जीना दुश्वार है आज सौवार है तुमको मुझे प्यार है ना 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 देखना मैंने कलवा की छोड़ा आंटी मैंने तो आप से बिना पूछे ही सुरज को खाने पर बुला लिया था अगर मैं जानती कि आप इतनी सारी चीज़े बनाएंगी तो मैं नहीं बुला दी बेटे को खाना खिलाने में मां को कितने खुशी होती है यह तू कुछ दिनों के बाद समझेगी अगर तू को यह तू कर दो नहीं आसकते क्या मतलब खाना ठीबर पर रख चुका है आंटी ने तुमारे लिए खास डिशिज बनाई है अगर इडाही तुम्हें पर दम्हें का वरर्ल मिला है नहीं नहीं ने घबढ़ाहूंगी नहीं मिर रोंगी भी नहीं कब चाना है तुम्हें सूरेश एक उंची के अंदर आप मैं आते हूं अँटी जालों, सबको खटम कर खंगा। आयल्स्टेन भाउना एक काणा फिनीजा लूटारा को अश्रवाद दो की बापस लॉट कर आपके हाथ का खाहा थाका खाओ जाओ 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 बेधा कामियाब हो क्या आणडा थैंक यू थैंक वहाँ अटी वेनो, से गुदबाई और बूदाए हुआ तो गुदबाई वाई आ रुटी नो रोति मोजा रहसे कीओ जब भापिस नूए इसी तरह मुट्राते आना ब्ल्यों, था दाइछ से एठाइछ से ने बाइछ यह अल- इंडिया रिडियो है कुछ दिर पहले तक की रिपोर्ट से पता चला है कि आज भारती वाई सेना के जवानों ने दुश्मनों के तीन बंबार हवाई जहाज मार गिरा है और दुश्मन के एक छावनी को तहस नहिस कर दिया हुआ है हेलो लेनो जी मैं परकास बोलगा हूँ एक पुरी खबर है सूरज के प्लेन अभी तो कवापस नहीं लोटा और अभी तो कोई खबर नहीं मिली नहीं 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 आप घबराईये मत अलाश जारी है उसके साथ हुने प्लेन को गिरते हुए नहीं देखा हुए हमें तो अभी हुए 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 ह नहीं, ऐसा मत कहना, सूरच जिन्दा है, मेरा आशिरवाद उसे हर खत्रे से बचाएगा रो मत बेटी, मुझे विश्वास है, वो बहुत जल्दी वापस आजाएगा वो मुझे कहकर क्या है, वापस आकर मेरे हाथ का खाना खाएगा क्या है, वापस आकर मेरे हाथ किल्दा अलओएफह हिल्दा से बाऑद युशに वेश्श है किल्दारक युजड जा जलो एड़र तुमने मेरा सुहाग छिना, मैं चुप रही, तुमने मेरे बाबा को छिना, मैंने कुछ नहीं कहा, तुमने मेरे साथ हर पदम पर अन्नाय किया, मैंने कभी तुमसे शिकायत नहीं की, लेकिन, लेकिन अगर मेरे बेटे को कुछ हो गया, तुम मैं समझूंगी तुम इश्वर नहीं हो, तुम संगसार के रखवाले नहीं हो, तुम, तुम पत्थर हो, मैंने आज तक कभी तुमस यंन स्टë कुछ नहीं मांगा बगवाल, आज मांगती हूं। अपने बेटे की जिंदगी मेरे बेटे की की देदो बगवाल making की देदो इसफली म्हें मुझी बडलाउ मेरे बेटे की देदो बगवाल को जिन्ते के देटो एम जी गुड नियूस एक खुशक्वरे लाया हूं आपके लिए नमस्ते अंकल नमस्ते अंजी कहा है सूरज इस वक्तु वह वह मिलिक्टरी हॉस्पिटल में है हॉस्पिटल में? घबराने की कोई बात नहीं उसकी हड़ी पसली एक डम सही सलामत है आस अंकल एक गोली उसके कंदे पर लगे थी निकल गई मैं तो कहता हूँ कि एक हफते में भंगला डांस करने लगे का दिखना मैंने कहा था ना सूरज को कुछ नहीं होगा भगवान ने मेरी सुली इसका मतलब है कि हमारा हीरो बिलकुल सही सलामत है अजी हीरो भी ऐसा वाइजाज में आठ लग गई प्लेन क्रेश हो गया पैराशूट से निजे गुदा तो दुश्मनों की बंदूगों के पीच में हमारी सरज से बीश मिल दूर कोलियों की बोचाओर से बच्ता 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 वापिस आगया क्या हम सुरज जे मिल सकते हैं? शूर अस्पिटल में चार से श्य बच्टा तक मिलने का ताम होता है आप जागेगा अच्छा अंकल, मैं चलता हूँ नमस्ते हुआ अच्छा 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 अबलगज़ रेनो अच्छा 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 था जखता I hope you don't mind कुई जरूरत नहीं बेटा जरूरूरत नहीं बेटा जरूरूरत कैसे नहीं अजी आपके पैर चुकर आश्रवाद लेकर तो गया था इसे तो वापी जिनना लटा वट यूसे नहीं बेटा नहीं बेटा जरूर रोने लगती अपने बच्चों की खातिर कभी ना कभी हर मा को रोना पड़ता है कोई आंसू बहा कर रोती है और कोई आंसू पी कर क्या बात आउंटी कुछ नहीं आउंटी एक बात पूछू आपका कुई बेटा यहां बेटी नहीं है था बिल्कुल तुम्हाई तरह मैंने उसे खो दिया ओ अप्लाइटलेटनेंट सुर्ट आपको माँ आपसे मिल ले आई है मामी आई है अहां उने बेजिए प्लीस है डॉक क्यों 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 अपको मेरी माताजी से मिलके जाना होगा अपको मेरी माताजी से मिलकर जाना होगा रेहिता रेनो बेटी तुम्हें मेरी से रहना आई काँ सुरेच, क्या हो गया मैं तेरी जान बज गई, कल कोई पूरी बात हो गई, तो मैं कहां जाओंगी, क्या करूंगी मुझे कुछ नहीं हुआ है तुम घर जाकर सवा पांच रवे का प्रशाव शंकर जी के मंदिर में चाड़ा देना आएंद्रा यह भी नहीं होगा तुम्हें यह भी नहीं होगा जैसे तुझे सब कुछ मालूम है जितिरावर्टी यह कौन है रहे? मा, मुझे डॉक्टर ने जादा बोलने की मना किया है तुम्ही बतला दो ना जी, मैं रेलू हूँ, मेरे पिताजी रिटार्ज देलर है अच्छा, तो तुम्ही रेलू हो तुभारे बारे में इसने खत में लिखा था लेकिन जो कुछ लिखा था, बहुत कम था मा, चैंती हूँ, डॉक्टर ने क्या कहा है डॉक्टर ने कहा है, कि अगर हमारे शादी जल्दी नहीं हो जाती तो मैं जल्दी ठीक नहीं हो सकता हाई राम, मैं तो आज जाके बात पक्की करके आती हूँ प्रामिस? बाबी? मादन जी आप सूरज को देखते ही मैं समझ गया था कि वह आपका बेटा है, हमारे अरून का बेटा लेकिन जब उसने पिता का नाम कुछ और बताया तो मैं खमोश हो गया आज क्यों उसे नहीं मालूम कि मैं उसकी माँ हूँ और आप भी वादा कीज़े ये बात उसे कभी नहीं मालूम होगी मेरी तरफ से तो नहीं होगी लेकिन अगर भगवान है तो एक दिन वो जरूँ जान जाएगा कि उसके असली माँबाप कौन है अद्सक्राशी नहीं नहीं तो तो नहीं है मैं भी रीत रिवाज की खातिर आप से मिलने आए हूं आप लड़की की पिता है, मैं लड़के की माँ हूं दोनों की मर्जी से ही बात पक्की होनी चाहिए अब वो जमाना नहीं रहा आज कर तो लड़का लड़की खुदी बात पक्की कर लेते हैं माण बापकी जरूड़तो तो सिर्फ आशीरबाद देने के लिए पड़ती है इनकी खुशी मेह ही हमारी कुशी है तो जल्ड से जल्ड इनकी खुशी के लिए जल्ड से जल्ड सा बोतों काम र्ख निकलवाना चाहिए मैं भी यहियो चाहती हो शर्मा गी है बच्ची है ना वंदना ने को सूरज की माताजी आई है वंदना मेरी मुझ बोली बहन है नमस्ते नमस्ते मैं सरा आपकी बहन से मिल सकती हूँ क्यों नहीं मिलिया ना वंदना मुझ न छुपाओ मैंने तुम्हे देखते ही पहचन लिया आज मेरे पती को गुजरे चार साल हो गए और मैं चार साल से तुमसे मिलकर माफी मांगने का मौका ढूंड़े थी मुझ से माफी मांगने का? हाँ मरने से पहले वो तुम्हारे बारे में सब कुछ बता गे तो तो क्या आप जानती है कि मैं सूरज तुम्हारा मिला है मैं ये भी चानती हूँ कि मेरे भाई का खून क्यूं हुआ और किसके हाथों हुआ बंदना, मैं बहुत शालीना हूँ मैंने तुम्हारे साथ बहुत बुरा सुरूप किया था हो सकते, मुझे माफ कर दे जी जी यह प्या कर रही है देदी जिस रोज से मुझे पता चला है उस रोज से आज तक मैंने सूरज को अपना बेदा ली तुम्हारे अमानत समझाए और मैं उस खड़ी के इंतिजार कर रही हूँ कि तुम्हार बेदा तुम्हे सौब सकूए सूरज को असलियत कभी नहीं मालूम होनी चाहिए आज हो एक होनहार पाइलट है कल रेनु के साथ उसकी शाथी होने वाली है भविश्व के रंगीन सपने है उनके सामने आज अगर उसे मालूम हुआ कि उसकी माँ आप नहीं मैं हूँ जिसने खून के जुर में बारा साल तक जेल काती है तो कितना बड़ा सद्मा पहुचेगा उसे दुनिया के सामने सर नहीं उठा सकेगा उसके सारी जिन्दगी बरबाद हो जाएगे अपनी जिन्दगी का कोई ताल नहीं इतने दूम चेल कर इतना बड़ा प्यार करने के बाद भी अपने बेदे को अपना नहीं बनाऊगी नहीं दिधी उसकी मा कहलाने का अधिकार सिर्फ आपको है आज वो जो कुछ भी है आप एक हिवजह से है लेकिन बंदना सुरज तुम्हारा बेदा है नहीं दिधी नहीं मैं कुछ नहीं सुनना चाहती हूं अब को वादा करना पड़ेगा, अब सुरज को कभी कुछ नहीं बताएंगी अब चुप क्यों है, वादा कीजिये, अब सुरज को कभी कुछ नहीं बताएंगी अच्छा, अच्छा, तुम जैसा को होगी, वैसे ही होगा दीदी मुझे!!! मिल का लगा!!! मिल गा!!! यह जिल गव्हा isn'tee बड़े नंगाई えो कि लाटर्य निकलाई तूप하다 यह शुचा रही है अरे तो नाचित के अपारों में मेरा नाम होगा फोटो होगा आखर मालूम को हो बात क्या है प्रहप default आंटी आंटी आप इन लोग को पढ़के बतलाइए पढ़िए एफोस है बहुत जिया आपके आशिरवाद से मुझे भी दिखाई अच्छी माचा अंटी इसा भी पढ़ लेने दीजिए सूरे मुबार्ट मुझे बहुत खुश हुए तरह बहुत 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 आज में दोस्तोंने पाटी रखिये और मैं रेनु कोमा ले जाना चाथ जो नहीं जो नहीं जो बटे तयारो जो बटे तयारो तुम्हें कॉन सा रंग पसंदेर? क्या? मेरा मतलब है किस ररगी साड़ी पैनू? पिंक साड़ी है? हाँ है मगर उसके बड़ बड़ फूल है बड़ बड़ फूल बहुत चलागे जो नहीं आज की बेटी बहुत बुद्दू है शी बड़ सिली तुम्हेरा सबना सच हो गया तुम्हारा सबना सच हो गया निनी निनी हाइदार पाव आव आवा गगए कि देनू, ठीक तो हने? कि या वागा? नाइसा, कुछ नहीं अचा त्माय दीडी का ता? वो तो मुझे ही पता, लेकिन दीडी का ता? दीडी का ता? इटीक तो हने? आई ये अर्वाइट? इसाई आटीज मेरे कपड़ी तीजिए है? तेर हो तो ये तूर जाता ही होगा मैं आग्या हूँ मैं समझी आंजी है तुम बाद निकलो मेरे कमरे से अजी बहाराजो, इसमें शर्मानी की क्या बात है? वैसो तो अमारी शादी की तारिक भी पक्की होगई इसाल फेक्स्ट तुम ऐसे महीं मानेगे? या बल्कुल वै क्या क्या तुमने? सारा पर युनिफर्ण खराब कर दिया अपने फंक्शन में क्या पहनूगा? यू सिली गर्ल क्या हुआ बेचा? अँटी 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 तेखिए कुछ नहीं बेचा तुम परिशान मत हो मैं अभी इस तेरी करकर सुखा देती हूँ रेनु बेटी रेनु मोटी अब तो तेरा कपड़े भी आगए अब तो तयार हो जाओ अब तो तयार हो जाओ ऐसा नहीं कहेथे रेनु परिशने नहीं आज की जलसे में क्या होने वाला है भी अँटी बास कुझे नाहींना मिलेंगे कुछ लेक्सर बाजी होगी बस यह कुछ होग और क्या बैठो सुनिया अगर आपकुछा तक्लीप नहों तो एक प्यली करम प्चाई भी होजा झाल। प्रप्रेश प्रप्रेश अविए बहुंदना, आज शूरच फिल्य आर फुटरनी खतन होगी, और अब वे इंडियन एर फॉर्स का पाइलट है, सूरच के पिता का ये सपना पूरा करने की जो जिम्मेदारी तुमने मुझे सौंपी थी, वो आज मेरी तरफ से खत्म हो गई, मुझे खुशी है कि जीते जी मैं अपना वादा निभा सका, कुछी दिनों का महमान और हूं, तुम्हारे जेल से रिहा होने तक मैं शायद नहीं रहूंगा, मगर मरते वक्त भी मेरी शुर्षी यही प्रार्थना होगी, कि एक दिन तुम्हे अपना सूरज, तुम्हारा बेटा वापस मिल जाए, तुम्हारा राम प्रजाज सक्सेना. जंदा है तु, मेरा सूरज है तु, मेरी आख आख तारा है तु, जंदा है तु, मेरा सूर्षी है तु。 पुर्वाई बन में उडि, पंची चमन में उडि पुर्वाई बन में उडि, पंची चमन में उडि राम करे कभी होके बड़ा, तू बन के बादल गगन में उडि, जो भी तुझे देखे वो ये कहे किसमा का ऐसा डुला रहे तू, चन्दा है तू, मेरा सुरज है तू ओगावड़ा ओ एहने वह बतारा यहिलो ऐसे क्या देख रहे हो बेटा कुछ नहीं मैं सोच रहा हूँ आपको भी मेरे साथ चलना होगा मैं मैं क्या करूँगी उहां जाकर आज आज मेरी जिंदगी का सबसे बड़ी खुशी का दिन है मेरी खुशी का दिन और आप नहीं चलेंगी तुम्हारी मा जा रही है रेनु जा रही है तुम्हारे साथ आपको मेरे साथ चलना ही पड़ेगा मैंने कहा न बेटा चीक है अगर आप नहीं चलेंगी तो मैं भी नहीं जाओंगा जिद नहीं करते हैं मैं तयार है चला रेनु यह मारे साथ चल लई है, इनको तयार करके लाना तुमारी दिम्हेदारी है, मैं नीचे हॉल में इंतजार करता हूँ चलिया जी, आइए ले मैं दिल्ली सिटिजिंस कमेटी की तरफ से आप सब का स्वागत करता हूँ और अपने चीप गश्ट से रिक्वेश्ट करता हूँ कि वो आज के जल्से की कारिवाही सुरू करें तेंक्यू, तेंक्यू आज के इस जल्से में हम सब लोग अपने उन नौजवान दिलेर पालिर्स को बढ़ाई देने के लिए कटे हुए हैं जिन्होंने अपनी देश की रक्षा के लिए अपनी जान पर खेल कर बहादुरी की ऐसी मिसाले कायम की हैं जिनकी लिए सारे देश को, हर हंदुस्तानी को उन पर नाज़े, फक्र है क्यों तो सरकार की तरफ से उन्हें एक हिताब मिल चुके हैं और मिलते रहेंगे मगर मैं समझता हूँ कि जनता के प्यार और उसकी सद्वावना से बढ़ कर कोई नाम नहीं हो सकता मुबारक बाजी के लिस्ट में सबसे पहला नाम है फ्लाइट लेटनेंट सूरज कुमार सकसेना सर, आपको ताजू भी इसलिए हो रहा है कि आपने फ्लाइट लेटनेंट अनुल वर्मा को देखा था आपको अरुन वर्मा तो यह सब कुछ मैं आपको फंक्शन की बाद में बतलाऊंगा लेकिन इस वत मुझे इजाज़त दीजिए कि जब मुझे मैडल दिया जाए वो भी यहां मौचूद हूं आपको a कि जिसकी वज़े से आज यह दिन अरी जिन्दगी में आया है आज मैं जो कुछ भी हूँ जो कुछ मैंने किया है जो अजर्फ मुझ स दी जा रही है इस सब हनुर्ण ondaरि गिग्स क के इस हुषी के मौक पर मेरे साथ उने में अपको दिया जाए इसे मैं दुनिया के सबसे बड़ा इनाम, सबसे बड़ा मैडल समझेंगा, सर अफकोस, अफकोस, मैं खुद ऐसी हस्ते से मिलना चाहूंगा, बलाओने थांकियो, सर्फ माँ, यहाँ हो, माँ जो हो, माँ, सूरज तुम्हें बला रहा है, मुझे हाँ मा, मैं तुम्हें बुला रहा हूँ आपने सूरज को सब कुछ बता दिया, नहीं तो, खुन ने खुन को पैचाल दिया, जाओ आओ न माँ बाबी, आईए यादी, मैंने आपसे कहा था, एक दिन सरूर आएगा जब आपका बेटा, आपको मां कहकर पकारेगा है आई सर आपने शायदी नहीं पहचाना नहीं है याद है आपकी बड़ दे पर अरुन के साथ आपकोर्स मैंने नहीं पहचान लिया है लेकिन मेरे समय में नहीं हारा है कि दुनिया के सामने मुझे अपनी पत्ली बनाने से पहले ही वो और आज तक इसलिए अपने बेटे को अपना बेटा ना कह सके जिन्दगे में अकेली मुसीबतों का सामना करती रही ताकि मुझे इंडियन एक फोस में पाइलिट बना सकें क्योंकि मेरे पिता को बचन दिया था है लो में जिन्दगे में ऐसी कुछ बाते हैं जो समाज के दारे से कहीं उची है उनमें से आप भी एक है और मैं समझता हूं आपके बेटे को मेडल पहना ही आप मैं जो अरत अपने पती की मौत एर क्राश में होने के बाद भी अपने इकलौते बेटों के इंडियन एर फोर्स में पाइलिट बनाने की हम्मत रखती है मैं समझता हूं उसी मा के हातों से मेडल उसके बेटे को दिया जाना चाहिए अब देख रहे हैं वंदना जी आज आपकी बर्सों की आराधना सपन हुए लेजे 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 मा आज मैं सारी दुन्यों के सामने सर उठा के कह सकता हूं ना जाने कितने जन्म लेने के बाद ना जाने कितनी तपस्या के बाद तुम जैसी मा तुम जैसी दिली का पेटा बन सका हुआ होगी तेरी आराधना सपन होगी तेरी आराधना काहे कुरो ही काहे कुरो ही काहे कुरो ही काहे कुरो ही प्याँ काहे कुरो ही आराधना काहे कुरो ही आराधना